नमस्कार दोस्तों, मैं उदय लाड फिर एक बार स्वागत करता हूं आप सभी का चहेते चैनल इंडियन मुर्गी पालन पर। वीडियो देखने वाले हर किसान भाई का और मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों थंबनेल देखा, टाइटल पढ़ा, हाँ दोस्तों दुनिया का सबसे बेहतरीन व्यवसाय है मुर्गी पालन का। हाँ दोस्तों दुनिया की सबसे बेहतरीन ब्रीड है दोस्तों देसी मुर्गी। लेकिन दोस्तों क्या आपको पता है कि आज मेरा युवा जूझ रहा है दोस्तों व्यवसाय के लिए, आज मेरा युवा दोस्तों भटक रहा है रोजगार के लिए। लेकिन दोस्तों आज जो रोजगार पिछले सात आठ साल में थे दोस्तों वह नहीं रहे। बनिए का दुकान था जिसका कलेक्शन चार से लेके पांच हजार था, पांच हजार तक था, लेकिन दोस्तों आज चार पांच सौ के भी लाले पड़े हैं। और ऐसे में दोस्तों व्यवसाय क्या किया जाए सूझ नहीं रहा है, व्यवसाय कौन सा किया जाए सूझ नहीं रहा है। ना मार्केट में जगह है, ना मार्केट में वहां पर व्यवसाय करने के लिए राशि है। ऐसे में फिर हम क्या करें, ऐसा आपका सवाल है और रहेगा। लेकिन दोस्तों दुनिया का इकलौता व्यवसाय है दोस्तों कि जो आपसे ज्यादा वहां पर जो है दोस्तों जमा पूंजी नहीं मांगता है, आपसे ज्यादा जगह नहीं मांगता है। आप कितने पढ़े हो, पढ़े लिखे हो या अज्ञानी हो, नहीं यहां पर मांगता है। वह इतना ही मानता है, जानता है कि भारत की 142 करोड़ की जनसंख्या को रोजगार प्रदान करने के लिए आज भी देसी मुर्गी पालन का यह व्यवसाय बाहें फैलाकर खड़ा है। दोस्तों आज बेरोजगार युवा, युवती, दिव्यांग, विकलांग व्यक्ति, वयस्क आबादी का सदस्य आधी रात को उठकर भी खड़ा होता है तो दोस्तों यह व्यवसाय उसे साथ देने के लिए तत्पर है। लेकिन दोस्तों यहां पर सबसे महत्वपूर्ण दिक्कत है, व्यवसाय में आने से पहले आपको व्यवसाय की पूरी जानकारी होनी चाहिए। क्या ठीक है क्या गलत है यहां पर जानना होगा। इस व्यवसाय में दो ही बातें हैं दोस्तों, अगर आपको मुर्गियों का टीकाकरण और बीमारियों को रोकने में सफलता प्राप्त हो गई और साथ ही में दोस्तों अगर मुर्गी पालन के व्यवसाय में आपने फीड का खर्चा कंट्रोल कर लिया तो दुनिया की कोई भी ताकत आपको लाखों का मुनाफा हर माह प्राप्त करने से वंचित नहीं कर सकती है। ऐसे में दोस्तों आप इस बात को छोटा मत समझिए, जिसने फीड का खर्चा कंट्रोल कर दिया वह सौ प्रतिशत दो साल के भीतर इस व्यवसाय के माध्यम से लाखों का मुनाफा गांव देहात में बैठकर भी कमा सकता है।
इसके तहत दोस्तों आज की यह संकल्पना कि सिर्फ एक रुपए में दोस्तों, हाँ सिर्फ एक रुपए में मैं आपको हर मुर्गी का हर दिन का फीड का खर्चा एडजस्ट करके दूंगा। आपको विश्वास नहीं होगा तो मेरे लिए इतना कीजिए कि वीडियो शुरुआत से लेकर अंत तक देख लीजिए। मैं वादा करता हूं दोस्तों कि आपके हर सवाल का जवाब इसमें छिपा होगा। आपकी मुर्गी तंदुरुस्त रहेगी, आपके मुर्गियों का अंडों का प्रोडक्शन बढ़ेगा, आपकी मुर्गियों के बीमारियों के खिलाफ लड़ने की क्षमता बढ़ेगी। मैं क्वालिटी के साथ कॉम्प्रोमाइज नहीं करता हूं दोस्तों, इसीलिए मैंने यह फॉर्मूला रिसर्च करके आपके लिए ढूंढ कर निकाला है, क्योंकि मैं यहां पर मानता हूं कि मैं जो हूं खुद देसी मुर्गी को हर घर तक पहुंचाने के लिए दोस्तों लालायित और उत्साहित हूं। लेकिन मेरा अगर ये संघर्ष हर घर तक पहुंचना चाहिए तो उसके लिए दोस्तों फीड का ये जो खर्चा है जो आपसे ज्यादा होता है उसे कंट्रोल होना ही होगा। इसलिए दोस्तों अगर आपका सपना हजारों और लाखों में मुनाफा कमाना ऐसा है, सपना देखना गुनाह नहीं है दोस्तों, लेकिन रात के सपने पूरे करने के लिए दिन भर भागा दौड़ी करनी पड़ती है। लेकिन दुनिया का इकलौता व्यवसाय है कि जिसमें एक जगह पर बैठकर भी आप लाखों का मुनाफा आसानी से वहां पर प्राप्त कर पा सकते हो। इसलिए दोस्तों आपसे विनती करता हूं, अनुरोध करता हूं कि आपका भाई समझकर अगले आठ से लेकर दस मिनट मेरे लिए दीजिए, यानी आपके खुद के लिए दीजिए दोस्तों। आपकी बेरोजगारी हटाने वाली संकल्पना है दोस्तों और आपको लाखों का मुनाफा प्राप्त करके देने वाली। इसलिए वीडियो शुरुआत से लेकर अंत तक देख लीजिए, पसंद आया तो लाइक कीजिए, ज्यादा से ज्यादा किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों तक पहुंचाने के लिए शेयर कर दीजिए। शेयर करने के लिए आप personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधनों का इस्तेमाल करते हुए लिंक को शेयर कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो आपको मिलता रहे। और रहा सवाल दोस्तों सब्सक्राइब का, तो दोस्तों दी जा जी जान से जुटा हूं दोस्तों इस व्यवसाय को हर घर तक पहुंचाने के लिए, हर घर देसी मुर्गी इस योजना को सफल करने के लिए आपसे इतनी ही विनती और गुजारिश करता हूं दोस्तों कि मैं आप सभी को अपना मान चुका हूं, मानता रहूंगा। इसलिए हाथ जोड़कर आपसे अनुरोध करता हूं कि दोस्तों आप भी मुझे अपना और घर का सदस्य मानते हो तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए और दूसरों को करने के लगा वहां पर लगा दीजिए ताकि दोस्तों यह देसी मुर्गी पालन की जो क्रांति है घर तक पहुंचे। इसके लिए दोस्तों इस वीडियो के दाईं तरफ निचली साइड में आने के बाद दिखाई देने वाले लाल रंग के सब्सक्राइब के निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा, बगल में एक घंटी आएंगे, इस घंटी को टच करते हुए ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो आपको समय समय पर मिलता रहेगा। तो देख लीजिए दोस्तों, हमने यहाँ पर संकल्पना क्या देखी कि देसी मुर्गी। अगर आप देखोगे जानोगे दोस्तों तो हमारे जो पूर्वज थे दोस्तों वो चार आठ दस पंद्रह बीस पच्चीस मुर्गियों को संभालते थे।
गांव देहात का वह दोस्तों सीन आप याद करिए कि जब यहां से 50 साल पहले या 30 साल पहले गांव देहात में ऐसी मुर्गियां थी कि जो छूटने के बाद दोस्तों सीधे गोबर के खाद पर जाके अपना फीड एडजस्ट कर लेती थी। यानी कि यहां से 20, 25, 30 साल पहले या अभी भी कहीं-कहीं गांव देहात में दोस्तों मुर्गियों को सुबह छोड़ा जाता है, मुर्गी चली जाती है, दिन भर खाती है, दोपहर में अंडा देती है और रात को हम उसको बंद कर देते हैं दोस्तों। यानी खाना बाहर और अंडा देना घर में, इतना दोस्तों ईमानदार अगर कोई बर्ड दुनिया में दूसरा नहीं है दोस्तों, सिर्फ यही है। इसलिए दोस्तों, लेकिन आजकल कैसा हो चुका है दोस्तों, जगह नहीं बाकी है। यानी कि अगर हम पहले सोचते थे कि हमारे पास जगह बहुत ही ज्यादा थी, हम मुर्गियों को बहुत आसानी से छोड़ पा सकते थे दोस्तों, लेकिन ऐसा आज नहीं है। आज सिटी की तो बात छोड़ दीजिए, इंच इंच के लिए दोस्तों, सेंटीमीटर के लिए लाले पड़े हैं। लेकिन दोस्तों गांव देहात में दोस्तों इस व्यवसाय को प्रोफेशनल तरीके से अगर आप करोगे, मेरी देसी मुर्गी मांगती क्या है दोस्तों, थोड़ा रहने के लिए बसेरा और घूमने के लिए थोड़ी जगह कि जहां पर वो खुद घूमेगी, खुद कीड़े मकोड़े लेंगी, केचुए खाएंगी, गेहूं, ज्वार, मक्का, बाजरा और दोस्तों चावल का सेवन करेगी। ऐसे में दोस्तों अगर मुर्गियों की इतनी इच्छा को आप पूरा कर दोगे तो दुनिया की कोई भी यहां पर जो दोस्तों ब्रीड है वह आपको इतना मुनाफा कमा कर नहीं देगी, क्योंकि दोस्तों मांगती ही कितना है देसी मुर्गी कि बाहर घूमना दोस्तों और उसके बाद आपको अंडा देना या अंडा बेचकर आप सोने का अंडा भी खरीद सकते हो। इसलिए पुराने लोग क्या कहते थे कि अगर आप देसी मुर्गी पालन का संगोपन ठीक से करोगे और 3-4 साल तक इसे संभाल लोगे तो दोस्तों देसी मुर्गी अगर भाग गई और पा गई तो किसी को सोने का अंडा भी तैयार करके दे सकते हैं, यूं ही नहीं कहा जाता है दोस्तों। इसलिए नैरेटिव जब गढ़े जाते हैं तो दोस्तों उसके पीछे इतिहास होता है, यह भी ध्यान में रख लीजिए। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों किस तरह से एडजस्ट करना है। तो हमें क्या करना है कि आधुनिक तंत्र का यहाँ पर इस्तेमाल करना है। जो मॉडर्न टेक्निक है दोस्तों उसके अनुसार हमें क्या करना है दोस्तों कि फ्री रेंज का यहाँ पर सहायता लेनी है दोस्तों। और उसमें क्या क्या करना है कि हमारी मुर्गी को घूमना चाहिए, घूमने के माध्यम से वह फीड का अगर कलेक्ट करेंगे तो हमारा फीड का खर्चा कम होगा। आपको पता है क्या दोस्तों कि देसी मुर्गियों को कितना फीड लगता है दोस्तों? अगर देसी मुर्ग देसी मुर्गी की बात करें, अंडे देने वाली मुर्गी को लगभग 100 से लेकर 120 ग्राम, और दोस्तों जो अंडा नहीं देती एक जगह पर बैठ के रही है तो दोस्तों उस मुर्गी को 60 से लेकर 80 ग्राम तक, यानी औसतन एक देसी मुर्गी प्रतिदिन 100 ग्राम के करीब करीब फीड को कंज्यूम करती है।
यानी अगर मुझे यहां पर एक रुपए में एक दिन का एक मुर्गी का फीड एडजस्ट करना है तो एक रुपया माने सौ ग्राम, सौ पैसे, यानी सौ पैसों में सौ ग्राम फीड को एडजस्ट करना है। यानी एक ग्राम में एक पैसे में एडजस्ट होना होगा तो ही सफलता प्राप्त होगी। अभी तो लगता होगा बहुत ही दिक्कत वाली बात है सर, अपनी बातें वापस ले लीजिए, ऐसा हो ही नहीं सकता कि एक रुपए में एक दिन का मुर्गी का फीड एडजस्ट हो पाए। दोस्तों करके दिखाऊंगा, अगर आपको ठीक लगे तो इस्तेमाल कीजिए, नहीं तो छोड़ दीजिए, किसी पर जोर जबरदस्ती सौ प्रतिशत नहीं है। मेरा काम है आपको समझाना, आपका का, आपका यहाँ पर काम है समझकर अगर इस्तेमाल में इस्तेमाल में आए तो इस्तेमाल कीजिए, नहीं तो छोड़ दीजिए। तो देखिए दोस्तों, शुरुआत कहां से करेंगे दोस्तों? शुरुआत होगी दोस्तों यहां पर 100 ग्राम फीड को एडजस्ट करने के, जिसमें सबसे महत्वपूर्ण बात है, हाथ जोड़कर विनती करता हूं कि आप अपने यहां पर फ्री रेंज में सहजल के पौधे को लगाइए। पौधा समझ में आया ठीक है, नहीं तो गूगल पर जाइए, ड्रम स्टिक नाम डाल दीजिए दोस्तों, ड्रम स्टिक के फोटो आ जाएंगे आपके यहाँ पर। जो उसको जो बोला जाता है उस तरीके से बीज उपलब्ध कर दीजिए और उस हिसाब से दोस्तों आपके जमीन के जिस टुकड़े पर मुर्गी पालन का यह व्यवसाय किया जाएगा वहां पर सहजल का और सहजल का ही पौधा लगना चाहिए, क्योंकि सहजल का पौधा मेडिसिन के लिए बहुत ही कारगर है। सहजल का यह पौधा दोस्तों आपके लिए फीड का ऐसा स्रोत तैयार करता है जिस माध्यम से आपका फीड का खर्चा घट जाता है। सहजल के पौधे के पत्ते, सहजल के पौधे की फलियां, सहजल के पौधे के फूल और सहजल के सहजल के पौधे के मूलियों के पास पनपने वाले कीड़े मकोड़े केचुए, इन सभी का इस्तेमाल करके हमारी मुर्गी दिन भर में कम से कम औसतन 20 ग्राम फीड आसानी से एडजस्ट कर लेती है। यानी दोस्तों हमें 100 ग्राम में से 20 ग्राम का फीड का इस्तेमाल फ्री रेंज में सहजल के पौधे के माध्यम से ही करना है और यह करना होगा। इस सफलता के लिए मैं मार्गदर्शन उचित तरीके से करता रहूंगा। तो अभी 100 ग्राम में से 20 ग्राम चला गया, रहा 80 ग्राम। अभी 80 ग्राम की बात कर दी, अभी तक जीरो रुपए खर्चा हुआ है। उसके बाद दोस्तों और 20 ग्राम में आपको एक ही बात बोलता हूं कि आपको मुर्गी पालन के व्यवसाय में आगे बढ़ना है तो पुराने कुछ तरीकों को भी अपना पड़ेगा, नए के साथ फिट करना पड़ेगा। तो पुराना तरीका क्या था कि मुर्गियों को छोड़ा जाता था तो मुर्गियां जो है गोबर के खाद पर वहां पर जाके अपना जो है गुजर बसर कर लेती। इसलिए अगर आपके पास गाय भैंस बकरी अगर हो तो एक इस खाद को मिलाना है दोस्तों और एक गड्ढे में डालना है, उस पर गुड़ पानी वहां पर और बेसन पानी को मार देना है। एक लीटर गुड़ पानी एक किलो गुड़ और साथ ही में दोस्तों अगर आप एक किलो बेसन लेके 50 लीटर पानी में मिला दोगे और उसको वहाँ पर छिड़काव समय समय पर करोगे तो इस माध्यम से बहुत बड़ी मात्रा में कीड़े मकोड़े केचुए वगैरह वहाँ पर जो है दोस्तों तैयार हो जाएंगे। यानी कि दोस्तों इस माध्यम से बहुत आसानी से और आसान तरीके से आप आगे बढ़ पाओगे। और इस माध्यम से दोस्तों आपकी मुर्गियों के जो दूसरी मुर्गियों की काटने की समस्या है, डैमेज करने को, मॉर्टेलिटी रेट भी घट जाएगा। और साथ ही में दोस्तों आपको तकरीबन कम से कम 20 ग्राम फीड यहाँ से मुहैया हो जाएगा। यानी कि आपका और 20 ग्राम के लिए ज़ीरो बजट ये जो है दोस्तों पर्याप्त प्लान तैयार हो जाएगा। इसका इस्तेमाल आप 12 माह तीन सौ पैंसठ दिन कर सकते हो। यानी कि 100 ग्राम में से 40 ग्राम चला गया, रही बात 60 ग्राम थी। तो 60 ग्राम में अभी यहाँ पर बात करते हैं तो दोस्तों आपके नज़दीक देखिए वहाँ पर तरकारी की जो मंडियाँ होंगी तो वहाँ पर जो है जिस समय जो तरकारी जो फल वगैरह सस्ते मिलते हैं, यानी कि बहुत ही सस्ते या ज़ीरो रुपीज़ में उनको लाना है और मुर्गियों के माध्यम से उनको डाल देना है। दोस्तों जो ख़राब है उसको वहाँ पर खाद में मिला दीजिए, जो अच्छा है उसको कट करके डालिए। इस माध्यम से 20 ग्राम तक फिर आपको एडजस्ट करना है। ये भी जीरो रुपये में हो जाएगा। यानी दोस्तों अभी तक आपने 100 ग्राम में से 60 ग्राम यानी 60 प्रतिशत काम कर दिया जीरो रुपये में, इसलिए दोस्तों सफल आप 100 प्रतिशत हो गए। अभी इसमें कभी-कभी आपको कुछ कम मिलेगा, जैसा हम सोचते हैं वैसा नहीं होगा। तो अल्टरनेट के लिए देखिए गर्मियों के मौसम में आप क्या कर सकते हो, हाइड्रोपोनिक विधि के माध्यम से एक किलो से आठ किलो मकाई, एक किलो से आठ किलो गेहूं जो है दोस्तों तैयार कर सकते हो, जिस माध्यम से आपका फीड का खर्चा और भी कम होता रहेगा। इसके साथ साथ दोस्तों एक बात जान लीजिए, गर्मियों के मौसम में तो ये ठीक है, लेकिन सर्दी और बरसात के मौसम में वेस्टेज मछली है, वेस्टेज चिकन शॉप से मिलने वाला चिकन है, साथ ही में होटल हॉस्टल रेस्टोरेंट से मिलने वाला फीड, इनका भी इस्तेमाल करके आप फीड का खर्चा कम कर सकते हो। तो इस माध्यम से दोस्तों 60 ग्राम के लिए आपको ज़ीरो रुपये का खर्चा करना पड़ेगा, यानी आपका जो खर्चा है ज़ीरो रुपये में 60 ग्राम फीड एडजस्ट हो गया। रही बात आप 40 ग्राम की, 40 ग्राम में दोस्तों आपको 30 ग्राम गेहूं, ज्वार, मकाई, बाजरा और चावल का इस्तेमाल करना है। और जो आटे की हमारी चक्की होती है उसके नीचे का आटा, ये इसका 30 ग्राम के ऊपर जो है दोस्तों प्रतिशत नहीं जाना चाहिए। और बरसात और सर्दी के मौसम में 40 ग्राम तक चला गया तो कोई दिक्कत की बात नहीं, लेकिन गर्मियों के मौसम में 30 ग्राम के ऊपर नहीं जाना चाहिए। इस माध्यम से दोस्तों देखिए औसत पंद्रह रुपये प्रति किलो मान लीजिए, कहीं सस्ता कहीं महंगा मिलेगा, लेकिन जो सस्ता है उसका प्रमाण बढ़ा दीजिए। उस माध्यम से तकरीबन दोस्तों एक ग्राम फीड के लिए आपको डेढ़ पैसा इस्तेमाल करना होगा, यानी आपको 30 ग्राम के लिए 45 पैसों का इस्तेमाल करना पड़ा, पड़ेगा। फ्लेक्सिबिलिटी के तहत कभी 40 पैसे तो कभी 50 पैसे के करीब करीब इस 30 ग्राम के लिए आपको इस्तेमाल करना पड़ेगा।
तो अभी तक आपने 90 ग्राम के लिए तकरीबन 45 पैसों का इस्तेमाल कर दिया। रही बात 10 ग्राम की, तो 10 ग्राम में हमने मुर्गियों को जो फीड दिया उस माध्यम से सभी कंटेंट पूरे हुए नहीं हुए पता नहीं है। विटामिन ए से लेकर विटामिन डी, कैल्शियम, फास्फोरस, लोहा, इन सभी की जो ज़रूरत है पूरी करने के लिए हमें लेयर फीड का इस्तेमाल करना है। देसी मुर्गियों में लेयर फीड का इस्तेमाल सिर्फ 10 ग्राम के करीब करीब प्रति मुर्गी करना है प्रतिदिन। इस हिसाब से आपको पता है लेयर फीड का रेट चालीस रुपये प्रति किलो, यानी आप लगभग लगभग चार, चार पैसे में एक ग्राम एडजस्ट कर पा सकते हो। इस माध्यम से दोस्तों 10 ग्राम लेयर फीड के लिए आपको तकरीबन 40 पैसों की आवश्यकता होगी। इस माध्यम से पिचासी पैसों में आपका यह 100 ग्राम फीड रेडी रहेगा, जिसमें vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin D, calcium, mineral सभी मौजूद रहेंगे। यह फीड मुर्गी को तंदुरुस्त रखेगा, बीमारियों के खिलाफ लड़ने की क्षमता भी बढ़ाएगा और अंडों का प्रोडक्शन भी वहां पर बदस्तूर जारी रहेगा। मुझे एक बात बताइए, क्या मैंने कुछ अलग किया? मैंने आपकी जो बातें हैं उसी सामग्री का इस्तेमाल करते हुए आपके सामने प्रस्तुत वीडियो में सभी जानकारी रखी। यानी दोस्तों हमारी बात कैसी हो चुकी है कि बगल में छुरी गांव में ढिंडोरा, ऐसा मत कीजिए दोस्तों। आपके पास सोल्यूशन है, दिक्कतों को सामने लाते हुए जो सोल्यूशन है वह हमारे दोस्तों तक पहुंचाना हमारा काम है। क्या आपने आज तक ऐसा सोल्यूशन कभी देखा है? अगर नहीं तो दोस्तों आज से आगे, यानी यहाँ से आगे एक रुपये में एक दिन का मुर्गी का फीड एडजस्ट सौ प्रतिशत हो सकता है, अगर आपने सोचा और आपने करने की अगर ठानी है तो। और वीडियो बहुत ही बेहतरीन है दोस्तों, लेकिन उससे भी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। इसीलिए दोस्तों आपसे गुजारिश करता हूं कि लाइक तो कर दी होगी, नहीं की होगी तो कर दीजिए, लेकिन उससे भी महत्वपूर्ण है कि यह वीडियो जितने ज़्यादा मेरे मुर्गी पालक भाइयों के पास, बेरोजगार युवा युवती, दिव्यांग विकलांग व्यक्ति और वयस्क आबादी के सदस्य तक तो पहुंचेगा, तो दोस्तों इस माध्यम से उनकी जो जीवन यात्रा है उनको एक नई दिशा मिलेगी। इसलिए उनका खाद्य खर्च, फीड का खर्चा कर कम करने के लिए कृपया इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। शेयर करने के लिए personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधनों का इस्तेमाल करते हुए आप लिंक को शेयर कर दीजिए। रहा होगा आपका सब्सक्राइब करना, तो आप सभी किसान भाई, मुर्गी पालक भाइयों से हाथ जोड़कर विनती करता हूं। दोस्तों आप सभी को मैं अपना मान चुका हूं, मानता रहूंगा। आप भी मुझे अपना और घर का सदस्य मानते हो तो कृपया सब्सक्राइब कर लीजिए। इसके लिए इस वीडियो के दाईं तरफ निचली साइड में आने के बाद दिखाई देने वाले लाल रंग के सब्सक्राइब के निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा, बगल में एक घंटी आएंगे, इस घंटी को टच करते हुए ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो आपको समय समय पर मिलता रहेगा। तो दोस्तों ऐसा एक नया वीडियो लेकर मैं आपका दोस्त उदय लाड आप सभी के चहेते चैनल इंडियन मुर्गी पालन पर आपको मिलता रहूंगा। तब तक के लिए मेरे हर किसान भाई और मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत आभार।